और स्यानी जो कर्दलिया जो बाजार में अलग-अलग तरह के कई फ्लेवर्स में उपलब्थ हैं समानेत हैं और इसके सेहत के लिए बहुत अच्छे गुण हैं लेकिन क्या आप चानते हैं कि यह आपकी तुचा और सुंधरी के लिए भी विशेश लापतायक हैं इसमें कैश पोटेशियम मैगनीशियम और विटामिन बी के जो हैं परपूर तत्व पाए जाते हैं नर्वस सिस्टम के लिए यह बहुत फायतेमंद होता है और आपको स्वस्थ बनाने में बहुत जादा मददकार होता है इसका दूसरा जो फायदा है और समें पाए जाने वाला इनर् प्रत्रित रखता है यानि कि आपके रक्त में वसा यदि है अत्रिक तो तो इसे यह कम कर देता है तीसरा इसका फायदा है यह पेट से समंदित बिमारियों में बहुत अधिक लापतायक है यह कॉंस्टिपेशन और पेट खराब की समश्या से निजात दिलाने में मदद करत है इसका नेक्स्ट मैं आपको फायदा बचा रही हूँ इसे प्रती दिन यदि आप नास्ते में खाते हैं तो डाइबिटीज में यह है आपको बहुत मदद करेगा इसके निरोगी रहने में आपको बहुत मदद करेगा क्योंकि यह इंसुलिन जो है उसके स्तर को नियंतित रखने में सहायक होता है इसका नेक्स्ट फायजा है यह तुच्छा को खुबसूरत बनाने के लिए मदद कर सकता है इससे बना करके फेस पेक यदी चेहरे पर लगाएं तो तुच्छा स्वस्थ और सुन्दर हो जाती है नेक्स्ट शिक्स इसका जो फायजा है और्ष्ट के चोक गर में प्रेब्त मात्रा में फायवर पाया जाता है और यहाई ज़्टी से पेट भने के सासाथ आपके श्रीर में उर्जा का संचार करता है इसलिए बजन बढ़ने से रोकने के लिए बहुत मददकार फ़ावित हो सकता है नेक्स्ट इसका फायदा है कैंसर से शरीर में गर्मी बढ़ने के कारण होने वाले समश्याएं जैसे चकर आना जी खपर आना जैसी समश्याओं में ओर्ट्स फायदे बंद है क्योंकि इसकी प्रकर्दी थंडी होती है नेक्स इसका फायदा है रुखी तवचा या एक जीवा जैसी तकलीफ में ओर्ट्स सहयक होते है ओर्ट्स मिल बात लेने से तवचा की जलन समाप्त होती है और रुखापन परी समाप्त हो जाता है नेक्स्ट इसकाल आप मैं बता देती हूँ ओर्स को दूद में मिलाकर बनाए गए इस रब का प्रयोग करने से तुचा की चमक बढ़ जाती है और तुचा लंबे समय तक खुबसूरत दिखाई देती है इस प्रकार से आप ओर्स का प्रयोग करके अगर आपको इस तरह की जानकारी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस जानकारी को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करें साथ ही लाइक करना भी ना भूलें धन्यवाद